आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Question क्या है दैट हमारे पास यहाँ पे तीन vectors गिवन है जो कि नॉन कॉप्लेनर्स हैं, ठीक है। तो हमारे पास गिवन है three points with their position vectors जो कि ये है, ठीक है। तीन पॉइंट्स के position vectors गिवन है और ये collinear होंगे अगर m की वैल्यू हमें निकालनी है, ठीक है। तो हमारे पास क्या है, तीन position vectors गिवन है, ठीक है, और हमें निकालनी है m की वैल्यू, ठीक है। तो पोजीशन वेक्टर मतलब एक पॉइंट का वेक्टर, ठीक है। तो हमारे पास तीन position vectors गिवन है और हमारे पास गिवन है कि ये क्या होंगे, collinear होंगे, मतलब एक ही लाइन पे लाई करेंगे। तो एक काम करते हैं, इसको ए लेट कर लेते हैं, इसको बी और इसको C, capital A capital B और कैपिटल सी, ये इसके पॉइंट्स हैं। तो अगर ये collinear है तो हमारे पास क्या होगा कि जो ए बी वेक्टर है वो इक्वल होगा सम स्केलर टी इंटू में बी सी वेक्टर, ठीक है। तो ये कंडीशन होगी किसकी, अगर वो क्या है, collinear है, collinear, ओके। तो यहाँ पे ए बी वेक्टर किसके इक्वल होगा, ए बी वेक्टर होगा ये वेक्टर माइनस ये वेक्टर, मतलब टू ए वेक्टर प्लस में m into B vector minus four C vector, इसमें से हम माइनस करेंगे क्या, ए वेक्टर माइनस में टू बी वेक्टर प्लस में थ्री इंटू सी वेक्टर, ठीक है। तो ये हमारे पास इक्वल होगा ए वेक्टर, ठीक है, m माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो ये हो जाएगा प्लस में m प्लस में टू बी वेक्टर, ठीक है, माइनस में सी वेक्टर, ये हमारा ए बी वेक्टर आ गया। सिमिलरली हम निकालते हैं बी सी वेक्टर को। बी सी वेक्टर क्या होगा, ये वेक्टर माइनस में ये वेक्टर, तो minus seven B vector plus में टेन सी वेक्टर, इसमें से माइनस करेंगे minus two A vector minus में M B vector minus minus plus में फोर सी वेक्टर। तो ये हमारे पास हो जाएगा, यहाँ बी वेक्टर अगर कॉमन निकाल लेते हैं, सबसे पहले ए वेक्टर को लिख लेते हैं माइनस टू ए वेक्टर, ठीक है। अब माइनस कॉमन निकालेंगे तो यहाँ बनेगा सेवन प्लस में एम इंटू में बी वेक्टर, ठीक है, और प्लस में फोर्टीन सी वेक्टर, ठीक है। तो हमारे पास A B vector and B C vector दोनों आ गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पुट कर देते हैं इन दोनों वैल्यूज़ को, तो ये हमारे पास बनेगा वेक्टर ए प्लस में एम प्लस में टू इंटू में वेक्टर बी माइनस में vector C is equal to some constant T into में दिस वेक्टर। तो ये बन जाएगा हमारे पास माइनस में Two into t A vector minus में सेवन प्लस में एम इंटू में t into B vector plus में फोर्टीन टी इंटू में सी वेक्टर, ठीक है। अब हम देख सकते हैं कि ये दोनों vectors क्या हैं, इक्वल हैं, ठीक है। तो जो दोनों साइड हमारे पास vectors गिवन है उनके जो स्केलर्स हैं वो भी इक्वल होंगे। तो यहाँ पे हमारे पास वन है और यहाँ माइनस टू टी है, तो ये इक्वल होगा one equal to minus two t, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास एम प्लस टू है, यहाँ पे है minus seven plus m into में टी, ठीक है। तो यहाँ हमारे पास होगा m प्लस में two is equal to minus seven plus में m इंटू में टी, और यहाँ हमारे पास होगा minus one equal to fourteen t, ठीक है। तो सबसे पहले निकाल देते हैं टी की वैल्यू। टी की वैल्यू यहाँ से बनेगी हाफ माइनस हाफ, ठीक है। यहाँ से हमारे पास टी की वैल्यू क्या बनेगी, सॉरी यहाँ एक मिस्टेक हो गई, यहाँ पे हमारे पास ये माइनस था तो ये माइनस थ्री होगा और ये ऐड करके यहाँ आ जाएगा minus seven into C vector, ठीक है। तो ये आ जाएगा माइनस सेवन, सॉरी यहाँ नहीं, ये यहाँ होगा माइनस सेवन, ठीक है। तो यहाँ होगा माइनस सेवन और सेवन से कैंसिल करेंगे तो यहाँ आ जाएगा माइनस टू, माइनस सेवन से कैंसिल किया तो टी की वैल्यू बनेगी यहाँ से माइनस हाफ। तो दोनों साइड से हमने चेक किया तो टी की वैल्यू माइनस हाफ ही आ रही है, मतलब हम सही जा रहे हैं, ठीक है। अब टी की इस वैल्यू को हम यहाँ पे पुट कर देते हैं तो हमारे पास बनेगा m प्लस में two is equal to minus seven plus में m इंटू में माइनस हाफ, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस इंटू माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और ये जो टू है इसको यहाँ मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये बन जाएगा टू एम प्लस में four equal to seven plus में एम, ओके। इसको ले जाएंगे लेफ्ट हैंड साइड, इसको ले जाएंगे राइट हैंड साइड, तो हमारे पास आ जाएगा two m minus m is equal to seven minus four, that is m is equal to three. तो एम की वैल्यू क्या बनी, equal to three. So the answer is equal to three and options में चेक करते हैं तो B part is the correct option.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।